हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने चैनल सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर मान लीजिए कोई ऐसा व्यक्ति है जिसका सांस फूलता है, सांस लेने में दिक्कत होता है, तो उसको ठीक करने के लिए कौन-कौन सी दवाइयां दिया जाता है। दोस्तों अगर मान लीजिए कोई ऐसा व्यक्ति है जिसका सांस फूलता है तो उसको शुद्ध हिंदी भाषा में बोला जाता है कि उनको दमा हो गया है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है। और अगर मान लीजिए किसी को दमा हुआ है तो इसको इंग्लिश की भाषा में बोला जाता है कि अस्थमा। तो अस्थमा एक ऐसी बीमारी होता है जिसमें मरीज का क्या होता है, सांस लेने में दिक्कत होता है, सांस उनका फूलता है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को पूरी की पूरी डिटेल जानकारी देने वाला हूं अस्थमा बीमारी के बारे में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना यह है कि सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy के इस चैनल पर यह वीडियो बनाया जाता है केवल मेडिकल छात्रों के नॉलेज के लिए, कोई भी दवा अपने से ना इस्तेमाल करें बिना डॉक्टर के सलाह के। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं ये आखिरकार अस्थमा होता क्या है। दोस्तों अस्थमा जो होता है ये एक ऐसा कंडीशन होता है जिसमें देखा जाता है कि अगर मान लीजिए किसी भी व्यक्ति को अस्थमा हो जाता है तो उसमें जो उनकी सांस लेने वाला रास्ता होता है, सांस लेने की जो नली होती है, वहाँ पर सूजन हो जाता है, वो एकदम पतला हो जाता है, वहाँ पर स्वेलिंग हो जाता है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा म्यूकस प्रोड्यूस हो जाता है, जिसकी वजह से देखा जाता है कि सांस लेने में दिक्कत होता है, जिसको शुद्ध इंग्लिश भाषा में बोला जाता है डिफिकल्टीज टू the breath, मतलब सांस लेने में दिक्कत होने लगता है। इसी को बोला जाता है कि व्यक्ति को सांस फूल रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, जिसको दमा बोला जाता है या फिर उसको अस्थमा भी बोला जाता है। अस्थमा बीमारी एक ऐसा स्थिति होता है जिसमें देखा जाता है व्यक्ति का जो वायु मार्ग होता है, एयरवे होता है, वहां पर सूजन हो जाता है, उस एरिया में बहुत ज़्यादा म्यूकस जम जाता है, बहुत ज़्यादा बलगम बन जाता है, जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत होने लगता है। और इसी बीमारी को बोलते हैं कि दमा हो गया है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है। I hope आप सभी लोगों को ये बात समझ में आ गया होगा कि आखिरकार लोगों का जो सांस फूलता है, सांस लेने में इतना दिक्कत होता है, वो आखिरकार क्यों होता है और इस बीमारी का क्या नाम होता है। उस बीमारी का नाम होता है दमा, जिसको इंग्लिश भाषा में बोला जाता है कि इनको अस्थमा हुआ है। तो चलिए जान लेते हैं अस्थमा के केसेस में क्या देखा जाता है। दोस्तों जैसे कि मान लीजिए ये सांस लेने की जो नली है, एयरवे जो है, ये नॉर्मली है, ये एकदम खुला हुआ है, इसमें आसानी से सांस अंदर और बाहर लिया जा सकता है। लेकिन अगर मान लीजिए यहाँ पर स्वेलिंग हो जाता है और ये एकदम सिकुड़ गया है, तो क्या आप आसानी से सांस ले पाएंगे? यहाँ पर सूजन हो गया है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा म्यूकस जम गया है, तो आप नॉर्मली सांस को नहीं ले पाएंगे। जैसे कि अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो आप लोगों को मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ कि जैसे कि मान लीजिए ये आपका नॉर्मल एयरवे है, इसमें आप आसानी से सांस अंदर और बाहर कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए ये एकदम सिकुड़ जाता है तो क्या आप आसानी से सांस ले पाएंगे अंदर बाहर? नहीं ले पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा म्यूकस जम गया है, बहुत ज़्यादा बलगम जम गया है और आपका जो एयरवे है वो कंट्रैक्ट हो गया है, वहाँ पर सूजन हो गया है, इसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, सांस फूल रहा है। तो इसी बीमारी को हम लोग बोलते हैं कि मरीज को दमा हो गया है। I hope आप सभी लोगों को ये पूरी बात एकदम अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो अब आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि अगर मान लीजिए किसी का सांस फूल रहा है सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, सांस फूल रहा है, तो ये अस्थमा का कारण क्या होता है? इसी को ना बोलते हैं अस्थमा बीमारी, जिसका सांस फूलता है, सांस लेने में दिक्कत होता है, तो ये बीमारी होने का क्या कारण होता है? तो जो होते हैं जानवरों का गोबर, जैसे कि पेट डेंगर, आप सड़क पर घूमते रहते हैं तो वहाँ पर देखते रहते हैं बहुत सारे जानवर हमेशा इधर उधर किए रहते हैं, तो जानवरों का जो डेंगर का मतलब होता है गोबर हो गया, उसकी वजह से भी देखा जाता है कि मरीज को दमा हो जाता है। या फिर जो लोग बहुत ज़्यादा तनाव लेते हैं, जिसको बोला जाता है स्ट्रेस लेना, जो लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं इसकी वजह से भी देखा जाता है कि उनको अस्थमा का बीमारी हो जाता है। या फिर कुछ दवाइयों के कारण भी देखा जाता है कि उनको अस्थमा की बीमारी हो जाता है। डस्ट, सड़क पर जाते हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा गंदगियों रहती हैं, जो कि वो गंदगी हमारे नाक के अंदर जाता है और उसकी वजह से भी देखा जाता है कि ये बीमारी देखा जाता है अस्थमा का। उसी तरीके से केमिकल एंड परफ्यूम जो लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं वो भी एक कारण बन जाता है अस्थमा बीमारी का। या फिर एयर पॉल्यूटेंट की वजह से भी देखा जाता है ये बीमारी हो सकता है। या फिर जो लोग स्मोकिंग बहुत ज़्यादा करते हैं उस तरह के लोगों को भी देखा जाता है कि अस्थमा की बीमारी हो जाता है, इसीलिए स्मोकिंग नहीं करना चाहिए। समझ गए आप लोग। और कुछ लोगों का तो जेनेटिक होता है, ये दमा की बीमारी, सांस फूलने की बीमारी कुछ लोगों का जेनेटिक होता है। परिवार में बड़े बुजुर्ग को किसी को है तो वो लक्षण बच्चों में भी आ जाता है। कुछ जेनेटिक भी होता है। कुछ रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, अगर मान लीजिए रेस्पिरेटरी सांस लेने वाली नली में अगर कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो उसके वजह से भी देखा जाता है ये बीमारी। या फिर कुछ फूड या फिर बेवरेज, मतलब आपने जाते हैं ब्रेड व्रेड कुछ भी खाते रहते हैं तो उसकी वजह से भी कभी-कभी देखा जाता है ये बीमारी हो जाता है। तो ये सारे के सारे कारण होते हैं। अब इनमें से कोई भी कारण हो सकता है जिसकी वजह से पेशेंट को अस्थमा की बीमारी हो गया है, जिसकी वजह से उसका सांस फूलता है, सांस लेने में दिक्कत होता है, ये सारे के सारे कारण होते हैं। दोस्तों इसी तरह से मैं आप सभी लोगों के लिए एक बुक बनाया हूँ, जिस बुक का नाम है A to Z medicine book. ये जो दोस्तों बुक है ये टोटल 600 पेज का है, जिसमें आप लोगों को टोटल 46 चैप्टर मिल जाएंगे और साथ ही साथ आप लोगों को फ्री में पूरे बुक का 46 वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा हर एक चैप्टर का, जिसकी आप लोगों को मिल जाएगा मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये। ये बुक आप लोगों को पीडीएफ के फॉर्मेट में व्हाट्सअप पर मिलेगा, जो कि आप कैसे लेंगे इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएंगे, वहां पर एक लिंक मिल जाएगा। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप व्हाट्सअप पर पहुंचेंगे, उसी नंबर पर आपको पेमेंट करना है, वहीं पर आपको बुक और पूरे बुक का वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा। जो लोग लेना चाहते हैं ले सकते हैं, जो लोग प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं जरूर इस बुक को परचेज करें, जिसमें हजारों प्रकार की दवाइयों का नॉलेज आपको मिल जाएगा। तो चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं कि अगर मान लीजिए किसी को अस्थमा की बीमारी हो जाता है, दमा की बीमारी हो जाता है, तो उनमें कौन-कौन से लक्षण देखे जाते हैं। लक्षण की अगर बात करें तो चेस्ट में दर्द होगा, बहुत ज़्यादा कलर को चेंज करता हूं तब आपको दिखेगा, क्योंकि ये भी ग्रीन है और मेरा हाईलाइटर भी ग्रीन ही था। देखिए चेस्ट में पेन हो सकता है, बहुत ज़्यादा छींक आ सकता है, और छींक आ सकता है कभी-कभी सांस लेते समय नाकों से सीटी भी बजने लगता है, तो वो भी एक लक्षण होता है। ब्रीदिंग डिफिकल्टीज हो जाता है, सांस लेने में भी दिक्कत होता है, और जब सांस लेने में दिक्कत होगा तो रात में सोने में भी दिक्कत होगा। अगर कोई व्यक्ति सांस नहीं ले पा रहा है सही से तो क्या वो आसानी से सो पाएगा? बिल्कुल भी नहीं सो पाएगा। तो ये एक लक्षण देखे जाते हैं कि अगर मान लीजिए किसी को दमा की बीमारी हो गया है तो उनमें ये सारे के सारे लक्षण देखे जाते हैं। तो चलिए कुछ और भी बातें जान लेते हैं कि अगर मान लीजिए किसी को एक्यूट अस्थमा अटैक मतलब दमा की बीमारी अगर किसी को आया हुआ है तो इसमें पेशेंट को तुरंत रिलीफ कराना चाहिए, ये नहीं कि वेट करना चाहिए ये अपने आप ठीक हो जाएगा। अगर सांस फूल रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो उस तरह के पेशेंट को तुरंत रिलीफ कराना चाहिए। इसके लिए शॉर्ट एक्टिंग का बीटा टू एंटागोनिस्ट का मेडिसिन जो होता है इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि एक होता है सालबुटामाल, जो कि एक प्रकार का रेसमिक मिक्सचर होता है। ये जो सालबुटामाल होता है इसमें दो चीज़ का मिक्सचर होता है। कौन कौन से दो चीज़ होते हैं? एक होता है लीवो और दूसरा होता है डेक्स्ट्रो। ये दो चीज़ मिलकर के बने हुए रहते हैं सालबुटामाल, समझ गए, जिसका नाम होता है लियो सालबुटामाल, लियो एंड डेक्स्ट्रो, समझ गए। तो ये होता है सोलबुटामाल एंड लिवो सोलबुटामाल। इसी के साथ साथ एक जैसे होता है लीवो जो होता है लीवो सोलबुटामाल, ये जो होता है ये बहुत ही ज़्यादा मतलब थोड़ा बहुत इसमें साइड इफेक्ट भी देखे जाते हैं। साइड इफेक्ट अभी आप लोगों को बताऊंगा। सालबुटामाल के तुलना में लियोसोलबुटामाल जो होता है इनके थोड़े से साइड इफेक्ट भी ज़्यादा देखे जाते हैं, समझ गए आप लोग। तो ये भी आप लोगों को थोड़ा बहुत जानना चाहिए। दोस्तों चलिए बात करते हैं, अब आप लोगों को थोड़ा सा मेडिसिन के बारे में बताने जा रहा हूँ। जो मेडिसिन आप लोगों को पहले बता रहा था, अब डिटेल आपको समझाने जा रहा हूँ मेडिसिन के बारे में। तो अभी तक जो लोग ध्यान से नहीं देख रहे थे अब आप लोग ध्यान से देखना स्टार्ट कर देना। तो चलिए जानते हैं मेडिसिन के बारे में। दोस्तों अगर हम लोग मेडिसिन की बात करें तो अगर मान लीजिए किसी का सांस फूल रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो उस केसेस में दिया जाता है इन्हेलर, जो कि नाकों में लगा करके अंदर की तरफ खींचा जाता है। जैसे कि आप लोग मूवीज में देखते होंगे कि अगर मान लीजिए किसी को बहुत ज़्यादा सांस लेने में दिक्कत होता है तो विलेन लोग क्या करते हैं, उनका जो इन्हेलर होता है जो अंदर की तरफ खींचते हैं उसको वो दूर फेंक देते हैं, जिससे वो इन्हेलर को अपने अंदर ना खींच सके और उसी की वजह से सांस फूल करके उनकी मृत्यु हो जाता है। तो यही होता है वो इन्हेलर। अगर किसी का सांस फूलता है तो उस केसेस में लियोसोलबुटामाल इन्हेलर दिया जाता है, जो कि अगर मान लीजिए किसी को सांस लेने में दिक्कत हो रहा है तो उसको ये ठीक करने का काम करता है। इसी के साथ साथ एक और भी इन्हेलर आता है जिसका नाम होता है सोलबुटामाल इन्हेलर। आपको क्या बताएं, एक बताएं लीवोसोलबुटामाल इन्हेलर, ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है। अगर किसी को सांस लेने में दिक्कत होता है तो इस इन्हेलर का भी इस्तेमाल किया जाता है। और एक और भी होता है, अगर वो नहीं ले रहे हैं तो ये सोलबुटामाल इन्हेलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर होता है, जो कि अस्थलीन के नाम से फेमस होता है। मतलब, मतलब क्या होता है अस्थलीन का? अस्थलीन का मतलब होता है अगर किसी को दमा हो गया है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो उस तरह के पेशेंट को ये दिया जाता है। इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है जो सांस लेने वाली नली नहीं होती है वो मान लीजिए अगर किसी को सांस फूल रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो मतलब इनका जो सांस लेने की ये नली है, सांस लेने की जो रास्ता है वो सिकुड़ गया है, तो इसको ये नॉर्मल कंडीशन में लाने का काम करता है। समझ रहे हैं ना, ये सांस की नली को रिलैक्स करने का काम करता है, डायलेट करने का काम करता है। डायलेट का मतलब होता है फैलाने का काम करता है, जो सिकुड़ गया है उसको ये फैलाने का काम करता है। चलिए बात कर लेते हैं कुछ इनके साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि बीटा वन पर भी ये अपना इफेक्ट दिखाता है, जिसकी वजह से हार्ट रेट बढ़ सकता है। ये जो दवाइयाँ आपको बताएं सालबुटामाल, लियोसोलबुटामाल, तो इनके अगर कुछ साइड इफेक्ट हो गए तो ये बीटा वन पर ये अपना कुछ इफेक्ट दिखाते हैं, और जब ये बीटा वन पर अपना इफेक्ट दिखाएंगे तो इसकी वजह से देखा जाता है हार्ट रेट बढ़ जाता है। अब आप कहेंगे बीटा वन, ये बीटा का लोकेशन कहाँ पर होता है? तो दोस्तों आपको थोड़ा सा बता देते हैं, जो बीटा रिसेप्टर होता है इनका लोकेशन एंड एक्शन क्या होता है हमारे शरीर में। अगर कोई भी दवा बीटा वन के ऊपर अफेक्ट दिखाएगा, कोई भी इफेक्ट दिखाएगा तो वो हमारे हार्ट के ऊपर इफेक्ट दिखाएगा। वहीं पर अगर कोई दवा बीटा टू रिसेप्टर के ऊपर इफेक्ट दिखाता है तो वो स्मूथ मसल्स के ऊपर अपना इफेक्ट दिखाएगा। अगर मान लीजिए वहीं पर कहीं पर लिखा गया है कि ये दवा बीटा थ्री रिसेप्टर के ऊपर अपना इफेक्ट दिखाएगा तो वो एडीपोज टिश्यू के ऊपर अपना इफेक्ट दिखाएगा। तो अगर मान लीजिए बीटा वन के ऊपर अपना इफेक्ट दिखा रहा है तो हार्ट रेट बढ़ सकता है, घट सकता है, ये प्रॉब्लम देखे जाते हैं। और वहीं पर अगर मान लीजिए कोई भी दवा बीटा टू रिसेप्टर पर अपना इफेक्ट दिखाता है तो वहाँ पर स्मूथ मसल्स में रिलैक्सेशन देखे जाते हैं। और अगर मान लीजिए बीटा थ्री पर कोई दिखाता है अपना इफेक्ट तो एडिपोज टिश्यू में लाइपोलाइसिस जो होता है वो इंक्रीज हो सकता है। तो ये सारे इनके पॉइंट होते हैं जो आप सभी लोगों को पता रहना चाहिए कि कहाँ पर ये अपना असर दिखाते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों एक और भी दवा आता है जिसका नाम होता है एंटीकोलिनर्जिक ड्रग। एंटीकोलिनर्जिक ड्रग में क्या होता है, इसमें आता है एक होता है आइपोट्रोपियम ब्रोमाइड। ये जो होता है शॉर्ट एक्टिंग मेडिसिन होता है, मतलब अगर मान लीजिए किसी को सांस फूल रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो ये बहुत तेज़ी से अपना असर दिखाने का काम करता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये क्या है, एक प्रकार का इनहेलर है जिसका नाम है ipratropium bromide and levosalbutamol sulphate powder के फॉर्म में ये इनहेबल जो इनहेलर होता है ये होता है, जिसको नाक में, जिसको माउथ के पास लगा करके अंदर की तरफ खींचा जाता है। इसी के साथ साथ एक और भी होता है जिसका नाम होता है टायोट्रोपियम ब्रोमाइड। जैसे कि देखिए यहाँ पर टायोट्रोपियम ब्रोमाइड है, ये भी पाउडर के फॉर्म में होता है, जो कि इनहेलर ये भी होता है, समझ गए। इसका जो असर होता है ये लॉन्ग एक्टिंग होता है, ये लंबे समय तक अपना असर दिखाता रहता है, जिससे पेशेंट को थोड़ा लंबे समय तक उसको आराम मिले। ये रिस्पायरेटरी ट्रैक के अपर वे को ओपन करने का काम करता है। जैसे कि ये रिस्पायरेटरी ट्रैक का मतलब होता है रास्ता, सांस लेने वाली नली जो होता है वो सिकुड़ गया है तो उसके ऊपरी रास्ते को ये खोलने का काम करता है, जिससे मरीज आसानी से सांस को अंदर बाहर कर सके, जो उसका सांस फूल रहा है वो फूले ना, एकदम अच्छे से वो ठीक हो जाए। समझ गए आप लोग। तो अगर हम इनके डोज के बारे में बात करें, जो दोनों दवाइयाँ आपको यहाँ पर बताएं, जैसे कि बताएं आइप्राट्रोपियम ब्रोमाइड और उसके बाद आपको यहाँ पर बताएं टायोट्रोपियम ब्रोमाइड, तो इनका डोज क्या होता है दोस्तों, चलिए इनके डोज के बारे में बात कर लेते हैं। इनका जो डोज होता है, मैक्सिमम डोज होता है चार पफ, मतलब एक पफ में टू हंड्रेड एम सी जी होता है, समझ गए। तो मैक्सिमम चार पफ आप इसको ले सकते हैं। ये दोनों दवाइयों को आपको बता रहे हैं, इसका भी डोज वही है और इसका भी डोज वही है, समझ गए। और दोनों का नाम आप लोगों को यहाँ पर दिखा दिए हैं, एक है आइपोट्रोपियम ब्रोमाइड और जो दूसरा है वो है टायोट्रोपियम ब्रोमाइड। जो आइपोट्रोपियम ब्रोमाइड होता है ये शॉर्ट एक्टिंग होता है, ये तुरंत काम करने का काम करता है, तुरंत ये असर दिखाता है बहुत तेज़ी से। और जो ये टायोट्रोपियम ब्रोमाइड होता है ये लॉन्ग एक्टिंग होता है, इसका असर तो होता है तुरंत, लेकिन लंबे समय तक ये अपना असर दिखाता ही रहता है, समझ गए आप लोग। तो ये भी बातें हो गई। इसी के साथ साथ कुछ और भी दवाइयाँ होता है, जैसे कि ये हो गया नेबुलाइजर। अभी आपको इनहेलर के बारे में बता रहे थे, अब आप नेबुलाइजर के बारे में जान लीजिए। और आप सभी लोगों को नेबुलाइजर क्या होता है, इनहेलर क्या होता है पता है। अगर जो लोगों को मेडिकल के छात्र हैं और उन्हें इनहेलर नहीं पता है और जिनको नेबुलाइजर नहीं पता है, वो लोग एक बार गूगल पे जाकर के सर्च कर लेना इनहेलर इमेज।
जो कि हाथों में लेकर के उसको माउथ के पास लगा करके अंदर की तरफ खींचा जाता है। और नेबुलाइजर जो होता है ये एक मशीन की तरह होता है जो कि पाइप ऐसे लगा रहता है और उसको नाकों में पहन लेते हैं, यहाँ पर बटन चालू करते हैं और यहाँ पर दबा रहता है, सीधा सीधा अंदर जाने लगता है, अंदर की तरफ उसको खींचा जाता है। ये होता है नेबुलाइजर, जिसका इस्तेमाल कोरोना काल में बहुत ज़्यादा लोग किए हैं, समझ गए। तो इन्हेलर की बात करें तो ब्यूडकार्ट एक होता है, जैसे कि ब्यूडकॉट का नेबुलाइजर हो गया, एक और भी होता है ड्यूलिन के नाम से ये इन्हेलर आ-, आता है, इन्हेलर नहीं नेबुलाइजर है, ड्यूलिन का है ये नेबुलाइजर और एक है ये ब्यूडकॉट का, ये दोनों नेबुलाइजर हैं। नेबुलाइजर का भी वही काम होता है दोस्तों। अगर मान लीजिए कोई ऐसा पेशेंट है जिसको सांस फूल रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो उस केसेस में ये दिया जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब आप लोगों को बताने जा रहे हैं कॉर्टिकोस्टेरॉइड मेडिसिन के बारे में। यह एक ऐसा मेडिसिन होता है कॉर्टिकोस्टेरॉइड, इन मेडिसिन के अंत में देखा जाता है सोन टर्म आता है। ये जो मेडिसिन होता है एक प्रकार का एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन होता है। जैसे कि मान लीजिए ये आपका नॉर्मल एयरवे है, लेकिन यहाँ पर स्वेलिंग हो गया है, एकदम ज़्यादा इन्फ्लामेशन हो गया है और ये एकदम सिकुड़ गया है, तो इसको ये नॉर्मल कंडीशन में लाने के लिए एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन दिया जाता है। इन्फ्लामेटरी इन्फ्लामेशन से मिलकर के बना हुआ है और इन्फ्लामेशन का मतलब होता है सूजन होना। तो अगर मान लीजिए किसी को बहुत ज़्यादा सूजन हो गया है एयरवे में और एकदम सिकुड़ गया है, तो उस केसेस में एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन दिया जाता है, जिसका काम क्या होता है, ये रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट, सांस की नली जो होता है वहाँ पर जो सूजन हो गया है, इन्फ्लामेशन जिसे बोलते हैं, या फिर बहुत ज़्यादा वहाँ पर म्यूकस जम गया है जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो उसको ये हटाने का काम करता है। समझ गए। तो इस तरह के मेडिसिन के अंत में सोन आता है। अब आप कहेंगे जैसे कि एग्जाम्पल दीजिए, एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे कि सबसे पहला हो गया हाइड्रोकार्टिकोसोन। हाइड्रोकार्टिकोसोन जो होता है ये शॉर्ट एक्टिंग मेडिसिन होता है, जिसका जो असर होता है वो 8 से 12 घंटे तक असर रहता है। आपको बता रहे हैं सबसे पहले मेडिसिन के बारे में, जो कि है हाइड्रोकार्टिकोसोन। इस दवा का जो असर होता है वो 8 से 12 घंटे तक होता है। अगर हम बात करें इनका डोज क्या होता है, 1 से 2 एम जी प्रति किलोग्राम के बेसिस पर दिया जाता है। अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति 60 किलोग्राम का है तो उसको 60 से 120 एम जी तक आप डोज दे सकते हैं। समझ गए आप लोग। चलिए कुछ इंटरमीडिएट एक्शन के बारे में बता देते हैं। जैसे कुछ दवा ऐसे भी होते हैं जैसे थोड़ा लंबे समय तक अपना असर दिखाते हैं, जैसे कि इंटरमीडिएट वाला बता देता हूँ, जैसे कि हो गया प्रेडिनोसोलोन या फिर वाइसलोन हो गया। ये एक ऐसा दवा होता है, यहाँ पर ये दवा है, इस दवा का जो असर होता है वो 12 से 36 घंटे तक इसका असर रहता है मरीज के अंदर, जिनका डोज होता है 5 से 60 ग्राम एम जी प्रतिदिन दिया जा सकता है। समझ गए आप लोग। इसी के साथ साथ एक और भी दवा होता है जो कि और भी ज़्यादा समय तक अपना असर दिखाता रहता है, जिसको लॉन्ग एक्टिंग मेडिसिन बोला जाता है। इस दवा का जो असर होता है वो लंबे समय तक होता है, लेकिन उस दवा का असर जानेंगे, पहले दवा का नाम तो जान लीजिए। तो इस दवा का जो नाम है दोस्तों वो है डेक्सोमेथासोन। डेक्सोमेथासोन एक ऐसा दवा होता है जो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है। अगर मान लीजिए किसी को सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, अस्थमा हुआ है, तो उस केसेस में ये भी दिया जाता है। इस दवा का जो असर होता है वो 36 से 72 घंटे तक रहता है। अब आप सोच सकते हैं इतना टाइम तक इसका असर रहता है।
डेक्सोमेथासोन टैबलेट का, जो कि डेक्सोना के नाम से ज़्यादातर फेमस होता है। इसी के साथ साथ एक और भी दवा होता है जो कि डेरीफाइलिन इंजेक्शन होता है। ये इंजेक्शन के फॉर्मेट में होता है, जो कि डेरीफाइलिन के नाम से फेमस होता है इंजेक्शन। ये जो इंजेक्शन होता है डेरीफाइलिन, इसमें दो चीज़ मिला रहता है, एक ईटोफाइलिन होता है, एक थियोफाइलिन होता है। ये दो चीज़ मिलकर के बना हुआ होता है डेरीफाइलिन इंजेक्शन, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है अस्थमा के पेशेंट के लिए, जिसका सांस फूल रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तो उस तरह के पेशेंट को ये दिया जाता है। अगर हम इस इंजेक्शन के डोज के बारे में बात करें तो एक एम्पूल में दो एम एल होता है जिसको दिया जाता है। इसको आप लोग नस में भी लगा सकते हैं, इसको आप मांस में भी लगा सकते हैं। अगर हम बात करें कितने समय के बाद आप दूसरा डोज इसको दे सकते हैं, अगर पेशेंट का कंडीशन खराब है तो उस केसेस में छः से आठ घंटे के बाद इसको दोबारा दिया जा सकता है, लेकिन ध्यान रखना है छः से आठ घंटे के पहले इसको दोबारा नहीं देना है, छः से आठ घंटे के बाद ही इसको दोबारा डोज देना है। समझ गए? तो चलिए इनके कुछ फंक्शन के बारे में जान लेते हैं। अभी तक आप लोगों को इतने सारी दवाइयों के बारे में बताए हैं, इन दवाइयों का काम क्या होता है? इन दवाइयों का काम यह होता है कि जैसे मान लीजिए किसी को दमा हुआ है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, उनका बहुत ज़्यादा सांस फूल रहा है, तो ये जो एयरवे है, सांस लेने की जो नली है, वो एकदम सिकुड़ गया है, तो इसका काम होता है कि ब्रोंकाई जो कॉन्ट्रैक्ट हो गया है उसको ये डायलेट करने का काम करता है, फैलाने का काम करता है, जिसका नाम होता है ब्रोंकियो डायलेटर। और अगर मान लीजिए कोई भी व्यक्ति ऐसा है जिसका सांस लेने का नली एकदम खुला हुआ है तो उसको सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन अगर मान लीजिए बहुत ज़्यादा म्यूकस जम गया है, ये ब्रोंकाई कॉन्ट्रैक्ट हो गया है, एकदम सिकुड़ गया है, तो सांस लेने में दिक्कत होगा ही। तो हम लोग जो मरीज होते हैं जिसका सांस फूलता है, सांस लेने में दिक्कत होता है, तो उस तरह के पेशेंट को ब्रोंकियो डायलेटर का मेडिसिन दिया जाता है, जो कि सिकुड़ गया है ब्रोंकाई, सांस लेने वाली जो नली है वो सिकुड़ गया है, उसको ये फैलाने का काम करता है और नॉर्मल नॉर्मल कंडीशन में लाने का काम करता है। तो आज का वीडियो कैसा लगा सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। जो लोग चैनल पर नए हों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन नहीं दबाएं दबा लीजिएगा, जिससे हमारी नई नई वीडियोज को नोटिफिकेशन आपको सीधा और सीधा होम पेज पे ही मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.